सीजन की शुरुआत हुई एक एक्सिटेंट को दिखानी सी जहां एक लड़का बच्चे को बच्चा रहा था पर जैसे एक ट्रक्सी टक्राया मौकी पर यूसकी मौत हो गई अब यही एक लड़का दिखाया गया जिसका नाम यूसक था और यही कहाने का में केरेक्टर है वो मरने वने लड़की पास रहा तो पताचला कि जो मर गया है वह भी यूसक ही है और ये जो यूसक अभी आया था ये आत्मावले रूप में है अब इतनी ही दीर में यहां यूसक की दोस आई उसे जब ambulance मिले जा रहा था तो वो रो रोकर उसे अवाजे लगाने लगती है ये देखकर यूसक उसे कहता है मैं यहां तुम्हारे पीछे हूँ पर क्योंकि वो आत्मावले रूप में था तो उसकी दोस ना तो उसे सुन सकती थी और ना ही देख सकती और अब हमें यूसक की मरने से पहले का कुछ वक दिखाया जाता है पता चिला कि वो काफी ताकतवर लड़ा का लेकिन दिल का काफी अच्छा इंसान था पर उसकी दोस हमेशा उसे लड़ाई से दूर रखती थी स्कूल में यूसक देखता है कि कुछ लड़की एक दूसरी लड़की को बुली तन कर रहे हैं पर यूसक उन लड़कों से लड़ता है उसकी मदद करने के लिए इतनी ही देर में यहाँ टीचर आ गया वो यूसक को उनसे लड़ता हुआ देकर यह समझ लेती हैं कि यूसक उन्हें परेशान कर रहा हैं वो उसे डाटती हैं तो यूसक बिना कुछ कही वहां से चला जाता है बाहर जब वो आया तो एक फाइटर लड़का अपने कुछ दोस्तों के साथ सामने आ जाता है क्योंकि वो और उसकी साथ ही यूसक से लड़ना चाते थी फाइटर लड़के की हमेशा से खौहईश थी कि वो यूसक से लड़ाएं में जीत जाए पर आज भी यूसक उन से लड़कर सब को काफी मारता है उन पर भारी पढ़के खौब धिलाई करके वहां से भगा दीता है एक सुराक में से उड़ने वाला केड़ा बाही राया जो ट्रुक ड्राइवर की नाक में गुस जाता है ऐसा होती है ड्राइवर एक्दम बदल गया उसने अपना कंट्रोल को दिया इसलिए वो ट्रुक काफी स्पेड में चलानी लगता है ये वो ये ट्रुक था जिससे टकराने से यूसक की मोह थुई चाफी सानों पहले न सिससे बदल गया अगर बुरी तरहं इनसानों से डढने लगती थी युकाई असल में वो डेमन्स होते हैं जिनके पास ताक्ति होती हैं सिर्फ यही नहीं बलकि कभी-कभी इनसानिक दुनिया में भी डेमन्स आ जाय करती थी और बुरी तरह इनसानों से ड़ने लगती थी ये देकर तीसरी दुनिया इने के आत्माओं के दुनिया harina को अलग करने का फैसला किया उन्होंने दुनों दुनियां के बीच एक बॉर्डर बना दिया जिसी वो अलग-अलग हो गई लेकिन फिर भी कभी-कभी डेमन्स इंसानों की दुनिया में आ जाते हैं जैसे कि वो उरने वाला केड़ा, वो भी डीमन्स की दुनिया से ही आया था। यूसप जो आत्मा की रूप में था, उससे मिलने मोद की पर ही आती है। वो से कहती है कि मैं तुम्हें आत्माओं की दुनिया में ले जाने आई हूँ। जिसके बाद वो यूसप को एक श्टी में बेठाकर आत्माओं की दुनिया में ले जाती है। जहां जाकर ये लोग आत्माओं की दुनिया की हेड से मिलते हैं। जो यूसप को देकर एक ओफर देता है कि मैं तुम्हें दुबारा जिन्दा कर देता हूँ। पर इसके बदले तुम्हें आत्माओं की दुनिया का डिटक्टिव बनना पड़ेगा। तुम्हारा काम डीमन्स की दुनिया से इंसानों की दुनिया में आने वाले डीमन्स को पकड़ना होगा। और ये पता लगवाना होगा कि डीमन्स इंसानों के दुनिया में क्यों आए हैं। पर इस पर यूसक साफ साफ मना कर देता है। तब मौत की परी उसे मनानी लगती है। एक कसीनों का मालिक दिखाया गया, जो एक काफी अमीर आदमी से वोई सुराख खरीड़ता है, अगर यूसक को तुबरा जिन्दा होना था, तो उसे अपनी लाश को जिलने से बचाना था, जो चीज इस वक्त नामम्किन थी, इसलिए वो अतमाओं की हेट को कहता है कि मैं तुम्हारे हर बात मालूगा, लेकिन अभी मेरी मदद करो, मुझे इन मुश्किल हला से बाहर निकालो, जिस पर हेट यूसक की बात मान कर उसे फिर से जिन्दा कर देता है, उसे दुबारा जिन्दा देकर यूसक की मौम काफी खुश हो जाती है, लेकिन वो यहां से भाग गया, क्योंकि उसी डीमन लड़के को रोकना था, डीमन को उसके अंदर से बाहर निकालना था, जो अभी तक लड़के के जिसमे ही था, यूसक जैसे उसकी पास पहुंचा, तो वो उस पर भी हमला करनी लगता है, यूसक देखता है कि लड़के की अंदर वो डीमन किड़ा गूम रहा है, जिससे बो लड़का वो बस सुरत लग रहा था, किड़े को बाहर निकालने के लिए यूसक को अपनी आत्मवरी ताकत को इस्तमाल करना था, लेकिन वो उसे करना ही नहीं आ रही थी, फिर भी जैसे तैसे कोशिश करके यूसक अपनी ताकत को हाथ में लेकर आता है, और उस पावर वाले हासी डेमन लड़के के मूँपर जोरदार मुका मारता है, जिससे डेमन केड़ा उसकी अधर से निकल जाता है, अगले सुबा यूसक अपने घर गया, उसे फिर से जिदा देकर मौम और दोस काफी कोई शुजाती है, आत्माओं की दुनिया में हेड मोट की परी को बताता है कि अब यूसक को और भी खतरनाक, यनि सब यूकाई डेमन से लड़ना होगा, ये कहकर वो तीन कीमते चीज़े निखाता है, जिनने किसी ना किसी मकसद की वज़ज़ सी यूकाई डेमन हासिल करना चाती है, उसने हाथ में वो ये गोल चीज़ पकड़ी हुई थी, जिससे हमने डेमन की दुनिया में भी देखा था, क्योंकि ये यूकाई गोल चीज़ को वहां से हासिल कर चुका था, ये गोल चीज़ हिलने लगी, जिसकी साथी वहां तेज हवा का अंचोंका आया, और सारे बच्चे भी होश हो जाते हैं, ये समझने में देर नहीं रखती कि ये हवा का जौंका, उसी यूकाई ने गोल चीज़ की मदद से किया था, ये उसक आत्माँ की दुनिया में अपनी आत्मावली ताकत को इस्तमाल करना सीख रहा था, उसी अपनी ताकत की गंद से शूट करना कैसे भी सीखना था, तक कि यूकाई डीमन को हरा सकी, लेकिन हर बार वो नकाम ही हो रहा था, ये उसक होस्पिटल में आया, जहां उन्हीं सारे बिहोश बच्चों को लाया गया था, मोद की परी उसी बताती है कि ये यूकाई डीमन ने किया है, जिसके हाथ में वो गोल्चीज थी, उसने गोल्चीज की मदद से सभी बच्चों की आत्माओं को अपनी तरफ खीच लिया है, क्योंकि वो सभी बच्चों की आत्माओं को खाना चाता है, और अब इन बच्चों को उस यूकाई से बचाने का बस एक ही रास्ता है, और वो ये है कि तुम उस यूकाई डीमन से लड़ाई करोगी, और उससे वो गोल्चीज चीन लोगी, इसी हॉस्पिटल में यूसक उस फाइटर लड़की से भी मिलता है, साथ ही उस बच्ची से भी जिसे उसने एक्सिडेंट होने से बच जाया था, बच्चा उससे बताता है कि मेरे गर के सामने पार्क में और भी कई सारे बच्चे भी होश पढ़े है, यूसक जब उस पार्क में गया, तो सचमी बच्ची बिगोशी की हानत में, जमीन पर हर जगा पहले हुए थी, तब ही उसे वो यूकाय डीमन भी दिख जाता है जिसके हाथ में गोल्ड चीज थी, यूसक उसका पीछे करते करते एक पार्किंग एरिया में आ गया, जहां वो डीमन इंसानी रूप से यूकाय डीमन वाली रूप में आ जाता है, जो बहुत बड़ा खतरनाक राक्शिस लग रहा था, और अब वो यूसक पर हमला कर दीता है, वो भी कोट-कोट कर डीमन का सामना करने की कोशिश करने लगा, आत्मा गन इस्तमाल करने की कोशिश करता है, लेकिन यूसक अभी भी ऐसा नहीं कर पाता, इनकी लड़ाई चल रहे थी, जिबकि कुछ दूर एक और लाल बालो वाला, यूकाय डीमन खड़ा वोकर ये सब देख रहा था, इसकी पास वो कार्शिशा था, जिससे भी हमने आत्मा के दुनिया में देखा था, वो डीमन यूसक को मारते हुए हवा में उठा देता है, जिस तुरान है यहां वो बच्चा आ गया, यूकाय डीमन को कहता है कि प्लीज मेरे भाई को छोड़ दो, बच्चे को देकर यूकाय डीमन फिर से गोल चीज का इस्तमाल करने लगा, और उसकी मदद से बच्चे की आत्मा को अपनी तरफ खीशने लगा, इससे पहले उस बच्चे की आत्मा को भी निगल जाता, ठेक वक्त पर यूसक कूद कर उसके उपर आ गया, और अब वो अपनी आत्मा गंसी उसके मूँ में शूट कर देता है, जिससे वो डीमन दोर जाकर गिरा, और यहीं उसका खात्मा हो जाता है, डीमन की मरते ही गोल चीज में से सबी बच्चे की आत्माएं निकल कर अजाद हो जाती है, जिस वज़े से बिहोश हुए सारे बच्चे को होशा जाती है, और वो अमीर आदमी दिखाया गया, जिसने कसीनों की मालिक को वो सुराक बेचा था, जिसके अंदर से केड़ा निकला था, उस वक्षुराग की बदले में कसीनो की मालिक ने अमीर आदमी को एक डीमन लड़की दे थी जिसे अमीर आदमी ने पिंजरे में बन करके रखा हुआ था ये जब भी रोया करती थी इसका एक आंसू बर्फ जैसे कीमती मार्बल में बदल जाया करता था अमीर आदमी को लालश था, वो सोच रहा था कि मैं एक कीमती मार्बल बेच कर और भी अमीर बन जाओंगा, वो यहाँ डीमन लड़की को मारता है, जिसे वो रोती है और उसका आंसू कीमती मार्बल बन जाता है, तब उसे लेकर अमीर आदमी बेचने के लिए वहाँ से चला अब हमें एक और डीमन दिखाया गया जिसके पास कई सारे वो ही कीमती मार्बल थी, क्योंकि वो डीमन लड़की इस वले डीमन की बेहन थी, लेकिन अभी दोनों बेहन भाई एक दूसरे से बिछड़े हुए थी, इस वले डीमन की पास वो कीमती चाकु भी था, जो भी हमन और यूसक से मिला और उसी अपने बारे में बतानी लगता है, कि 17 साल पहली मुझ पर किसी ने हमला कर दिया था, मैं जखमी था और मरना नहीं चाहता था, इसलिए मैं इन सारे दुनिया में आकर एक औरत की पेट में चला गया, औरत का बच्चा पैदा होने की बज़ाई मै पैदा हुआ था, मेरी सोचा था, कि काफी सालों की बाद जब में बढ़ा हो जाऊंगा, मुझे मरी ताक्ती वापस मिल जाएंगी, तो मैं यहां से वापस चिड़ा जाऊंगा, और क्योंकि जिस औरत की पेट से में पैदा हुआ, वो मेरी माँ है, तो उन से मैं काफी प्य पास मोद की परियाई, कहती है, कि शिशा अगर मांगनी पर कुछ देता है, तो बदले में कुछ लेता भी है, हो सकता है कि वो उसकी मुम की जिन्दगी की बदले, उसकी जान लेने, यह सुनकर यूसक वाँ से भागा, तकि वो लाल बालो वाले उस यूकाई डीमन को बच जा सके, लाल बालो वाला यूकाई डीमन जैसे शिशे से अपनी मां की जिन्दगी मांगता है, तो तब यह उसकी अंदर से काफी सारी नहरे निकल गए, आस पास काफी बड़ी अनरजी को पिला देती है, जिसकी अंदर यूकाई डीमन को पड़ता है, उसे देखकर यूसक उसके साथ ये डिल कर लेता है, कि मैं तुम्हें अपने जिन्दगी देता हूँ, तुम इसे कुछ मत करो, इसलिए अब शिशा सिर्फ उसकी नहीं, बलकि दोनों की आदी आदी जिन्दगी लेकर उन्हें एनरजी से बाहर पहंग देता है, लिमन लड़की के भाई ने माती पर जहां कट लगाया था, वहां से एक आँख निकल कर आती है, जिसकी मदद से वो देखता है, कि अमीर आदमी की लोग मेरी बेहन का आंसू, यानि वो मार्बल बेचने जा रहे हैं, इसलिए वो जद्दी से वहां जाकर अपने चाकू से आदमें की गाड़ी के नीचे कट लगा देता हैं, और उन से वो आँख मार्बल ले लीता हैं, अमीर आदमी को आँख मार्बल की बारे में पता चल गया था, कि वो डीमो लड़की के बाई ने ले ली हैं, इसलिए वो कसीनो के मालिक से मिलने गया, जहां तबी उसकी पास एक और युकाई डीमन आता है, जि युकाई डीमन लड़की के बाई की पास आया, तकि उससे वो किमती चाकों वापिस ले सकी, यहां दोनों की लड़ाई होने लगती हैं, पर वो युकाई डीमन से फिर भी चाकों आंसिल नहीं कर बाता, क्योंकि युकाई डीमन ने युसर को लड़ाई में हरा दिया था, अमीर आदमी डीमन लड़की को कसीनों की मालिक के अड़े पर लाया, जो जोगा एक आयलेंड थी, यहां कसीनों का मालिक अमीर लोगों को जुआ खिलवाया करता था, तो युकाई डीमिस आपस में लड़ती थी, और अमीर लोग उन पर पैसे लगाया करती थे, शर्ते टुगोरो एक युकाय डीमन से लड़ाई करकी उसे हरा दीता है। डीमन की मढ़ते ही वाँ, खोन ही खोन पहल गया। अमीर आदमी का वो गाड जो डीमन लड़की का ख्याल रख रहा था, वो पिंजरा खोल कर उसे वाँ से बगानी लगता है। लेकिन सामने खड़ा दूसर इन्ही बुरा टुगोरो उसे ऐसा करते हुए देख लेता है। वो अपने जिसम को लंबा और नोकतर बना कर उस आदमी पर हमला करकी उसे मार दीता है। ये देखर डीमन लड़की दुखी होकर रोने लगती है। उसके कई सारे आंसों से वो किमती मार्बल्स बन जाती जिन्हें हासिल करकी वो काफी खुश हो जाता है। अमीर आदमी कसीनों की मानी को कहते है कि अब यूसक और इस डीमन लड़की की भाई को भी मारना है। इन्हे यूकाय डीमन को जिस पर कसीनों का हैड़ कोру है्त कर देगी। मौद की पर ही यूसक को एक मास्टर अउरत के पाल जाने का कहती है, तकि यूसक उसे अपनी आत्मा ताकत को इस्तमाल करना सीख ली, यूसक मान गया, इनके साथ फाइडर लड़का भी जाना चाहता था, इसलिए मोत की पर इंदोनों को मास्टर औरत की पास ली जाती है, जिसके अगले ही दिन से मास्टर औरत यूसक को ट यूसक को ये ट्रेनिंग वेकार लगती है, इसलिए वो मास्टर की बात मानने से मना करता है, साथ यूसके साथ लड़नी लगा था, लेकिन लड़ाई में मास्टर ही यूसक को हरा देती है, इसलिए यूसक को फिर सही अपनी ट्रेनिंग पर दिहान देना पड़ता है, जब कि वो लेकर यूसर को दे सके पुरामा उसे कहता है कि अगर तु मुझी वो जागो दे दो तो मैं तुम्हारी बेहन को ढूलूगा पर यूकाय डीमन ने ऐसा करने से साफ साफ मना गड़ दिया कसीनो का मानिक साइटिस्ट के साफ एक काफी बड़ी मशीन की पास खड़ा था क्योंकि वो इस मशीन के जरीए इनसानों और डीमन्स की बीच की दुनिया का दर्वाजा खोलना चाहता था इससे ये होगा कि डीमन्स फिर से इनसानों के दुनिया में आ सकेंगी पर इसके लिए कसीनों की माली को अभी और पैसों की जरूरत थी यूसक को ये ट्रेनिंग करती करती काफी दिन हो गई थी जिस वज़े से वो काफी ठग गया था पर फाइटन लड़का लगतार अपनी ट्रेनिंग कर रहा था फिर एक दिन आखिर वो इसमें काम्याब होई जाता है यानि उसकी ताक्ते एक्टिवेट हो जाती है और वो लकड़ी से पथर को काटी लेता है जिस वज़े से वो बहुत खुश था उसे काम्याब होता देकर यूसक भी अपनी ट्रेनिंग पर दिहान दिनी लगा था दिल से मेनत करता है और कुछी दिनों में अपनी ताक्त को उंगली में इकटा करके घंटों उस पर खड़ा होने की काबिल हो जाता है अपनी ताक्तें क्योंकि यूसक इस्सामाल करना जान गया था इसलिए वो यहाँ ताक्तों का दमाका करता है जिसे दोर से ये तो गोरोद देख लेता है इसलिए वो यूसक से लड़ाई करने के लिए उस सरफ जाने रखता है जहां यूसक ट्रेनिंग कर रहा था लेकिन उसके यहां आने की बारे में मास्टर जान गई थी इसलिए वो यूसक और फाइटर को यहां से बेज देती है पर जाने से पहले उसने अपनी ताक्तों की कुछ लहरे यूसक को दे दी थीम जिनसे वो और ताकतवर बन जाता है देमन लड़की का भाई यूसक की दोसको अगवा करने देता है जिससे यूसक को गुस्सा आ गया इसलिए वो डेमन लड़की की भाई यूकाई डेमन के पास गया दोनों की लड़ाई होने लगा पता चला कि यूसक वो मिलकर उन से लड़ाई करनी चाहिए तो इसलिए अभी सारे लोग मिलकर अपने दुश्मनों से ड़ने गए यानी कसीनों की मालिक की आइलेंड पर यहां आपकर इन ही पता चिला कि कसीनों का मालिक हमें अपने युकाय डीमन से लड़वाना चाहता हैं जिस पर अभी अभी तो इनके सामने एक और युकाय डीमन आ जाता है जिसके साथ कुरामा लड़ाई करनी लगता है अब यहां दो लड़ायां चेल रही थी एक तो यहां युकाय डीमन की कुरामा से जबके डीमन लड़की का बाई भी दूसरे डीमन से लड़ रहा था ये दोनों लड़ इसलिए अब यहां कुरामा को युकाई बने शकल में आना पड़ता है जिससे अब वो लड़ाई में आगी था उस पर बाहर ही पड़ता है और ऐसे कई बार उसे माल कर दोसरे युकाई को लड़ाई में हरा देता है तो उसी लड़ाई में भी डेमन लड़की का भाई ही जीत जाता है पर इसमें उसका हाँ जखमी हो गया था अब यूसक की दोस्त को उसे जेल में बंद किया हुआ था जहां पर डीमन लड़की के इसलिए दो लोगी दोस्ते हो जाती है दोनों लड़कियां गार्ड को चक्मा देकर जेल से भाग कर बाहिर आ जाती है जहां इने लड़का उसे रहने लगा पर वो फाइटर पर ही बारी पढ़ने लगा था अब यूसक भी एक जगा पर पहुंच जा जहां उसे जवान वले टोगोरों से लड़ाई करने अब क्यूंकि कसीनों के माली की पास शर्तों की पैसी आ गई थी इसलिए वो मशीन की एनरजी को त लड़ाई इतनी खतरनाक थी कि वो एरिया भी टोटने लगता है जहां सारे अमेर लोग बैठ कर ये लड़ाई देख रहे थी तो फाइटर अपनी ताक्तों से बुड़े टोगोरों को कार दीता है लेकिन वो अपनी ताक्तों से दुपारा खुद को ठीक कर लेता है और देता है तकि डीमन्स इंसाने दुनिया में ना सकी पर ये शिल्ड जिदा दिर तक नहीं रहने वाली इसलिए अत्माओ का हैट खुद कसीनों की मालिक के पास गया उससे पूछता है कि बताओ तुम ये सब क्यों कर रहे हो क्या चाहते हो आखिर जिस पर कसीनों का मालिक कहत है कि मैं फिर से वो ही दुनिया देखना चाहता हूँ जहाँ पर इंसान और डीमन्स एक साथ डाह करती थी ये देख आत्माओ का हैट उससे समझाता है कि देखो ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि अगर डीमन्स इंसानों की दुनिया में आ गई तो इंसान उन्हें कर पाएंगे औ लेकिन कसीनों का हैट उसकी एक नहीं सुनता पर वो ये कह दीता है कि अगर तुमारे लोग मेरे टोगोरो डीमन को हरा दें तो मैं अपनी एनरजी वाली मशीन बंद करने की साथ साथ खुद को भी खत्न कर लोगा तो अब उसकी ये शर्त आत्माओ का हैट मान लेता है इनक उसका कुछ भी नहीं हुआ उल्टा वो अपनी ताक्ती और बढ़ा लेता है और फिर सी सब को मारने लगता है इतनी ही देर में यहां लड़ती लड़ती फाइटर और बुड़ा टोगोरो भी आ जाती है जिसका मतलब कि अब यहां एक साथ दो दो टोगोरो थी बुड़ा टोगोरो यहां जवान टोगोरो की कहानी बताता है कि वो पहले इंसान ही था लेकिन जब उसनी युकाय डीमन की ताक्तों को देखा तो वो भी डीमन बन गया वो बताता है कि अब टोगोरो इतना ताकतवर है कि वो अपने सामने किसी को पर टिकने नहीं देता यह सुनकर फ साकर से टोगोरो पर हमला करता है जो उसी मास्टर ने डी और ऐसी वो टोगोरो को कंट्रोल भी अब कर पा रहा था यानि उस पर भारी पढ़ रहा था यूसक उसी खूब मारता है पर यह देकर टोगोरो अपनी युकाई वाली शकल में आ गया था जो गोत खतरनाक थी इस रो खत्राइब को उसने रोकना भी चाहा लेकिन यह हमला इतना ताकतवर था यह हमले को टोगोरो वरदाश्ट नहीं कर पाता है इसलिए उसका युकाई वाला जिसम काला पढ़ने लगता है देखते ही देखते वो पूरा जेल गया पूरा जिसम काला पढ़ गया और अगली ही पल उसकी जिसम के टुकडे टुकडे हो जाती है और ऐसी टोगोरो का खेल खत्म जाता है फाइटर की हालत देखकर डीमन लड़की उसकी पास आई नी ताक्तों से वो उसे फिर से ठीक कर देती है लड़ाई खतम होने की बार डीमन लड़की का भाई चाकू कुरामा को दे ह देता है क्योंकि अब उसे इसकी कोई जरूरत नहीं थी और इस तरह उन्होंने कसीनों की मालिक की बुरे युकाय डीमन को मार कर अच्छाई की जीत करवा दी थी इसलिए कसीनों का मालिक अपनी वादे की मुताबिक उस मशीन को बंद कर देता है जिसकी एनरजी से डीमन की बहुत बुरे थी और वो डीमन भी था इसलिए उसकी आत्मा हैल इन्ही जहानम की तरफ जिया रही जिहां वो हमेशे के लिए अपने बुरे कामों के लिए तरपने वाला सजा पाने वाला था जिसके टगोरों का सर्तों उसी आईलिन पर पड़ा हुआ था जिसे एक जाता है